नमस्कार, आप देख रहे हैं News World India और मैं हूँ आपके साथ हरीश असवाल। उत्तरकाशी के सिलक्यारा सुरंग में लगभग सात दिनों से फंसे इकतालीस मजदूरों को बचाने के लिए चल रहे बचाव अभियान के तहत सुरंग में 22 मीटर तक की पाइपलाइन का काम पूरा हो गया, जबकि मजदूरों को निकालने के लिए 70 मीटर तक की ड्रिलिंग कर पाइप डालना जर, जरूरी है। आपको बता दें कि अमेरिका मशीन के बेयरिंग में खराबी आने के कारण काम को कल दोपहर बाद रोक दिया गया था। इसके बाद निर्माणदायी कंपनी की तरफ से अमेरिका अगर मशीन से में ड्रिलिंग करने के कार्य करने पर सफाई दी गई है। कंपनी के अधिकारियों ने बताया कि सुरंग के अंदर 1750 हॉर्स पावर की मशीन काम कर रही है, जिससे कंपन हो रही है और सतह का संतुलन बिगड़ रहा है। इसके चलते मलबा खिसकने की संभावना ज़्यादा है, इसलिए इस खतरे को देखते हुए सुरक्षा के लिहाज से काम को रोक दिया गया है। एक तरफ राहत बचाव के काम में शासन और प्रशासन जुटा हुआ है, लेकिन दूसरी तरफ पूरे मामले में अब सियासत भी गर्म हो, होती नजर आ रही है, जिससे विपक्ष की तरफ से मुख्यमंत्री को छोड़ सत्ता पक्ष के सभी मंत्री, विधायकों और सत्ताधारी दलों के नेताओं पर सवाल खड़े किए जा रहे हैं, जिन्होंने उत्तरकाशी की इस घटना पर अभी तक चुप्पी साधी हुई है। कांग्रेस की तरफ से सवाल खड़े किए जा रहे हैं कि विपदा की घड़ी में मुख्यमंत्री तो घटनास्थल पर पहुंचे, लेकिन जनपद के प्रभारी मंत्री और दुनिया की बड़ी पार्टियों कही जाने वाली भाजपा के नेता और कार्यकर्ता वहां नहीं पहुंच पाए, जो मजदूरों और उनके परिजनों को दिलासा दिलाते और उनकी हौसला अफजाई करते।
ये तो सोच है वहाँ के भारत, इन भारतीय जनता पार्टी के नेताओं की। ये साफ झलकता है कि ये गंभीर नहीं है। प्रभारी मंत्री वहाँ होता, प्रभारी सचिव वहाँ होता तो निश्चित रूप से कोई निर्णय लेने की स्थिति में होते। आज कदम कदम पर निर्णय बदले जा रहे हैं। कभी कोई मशीन लगाई जा रही है, कभी कोई मशीन लगी लगाई जा रही है, कभी कोई मशीन फेल हो जा रही है। सात दिन का, छः दिन का वक्त कम नहीं होता है। ठीक है, मुख्यमंत्री नहीं बैठ सकते हैं वहाँ, मुख्यमंत्री को तमाम काम होते हैं, लेकिन वहाँ पर एक जिम्मेदार मंत्री, जिम्मेदार अधिकारी, कुछ सेक्रेटरी वहाँ पर रहता तो इतनी हिलो हवाली न होती।
भाजपा की तरफ से इस पूरे मामले पर विपक्ष के ऊपर ही प्रत्यारोप करने का काम किया जा रहा है और औंछी राजनीति करने का आरोप भी लगाया जा रहा है। भाजपा के प्रदेश महामंत्री आदित्य कोठारी की माने तो अगर किसी जगह पर मुख्यमंत्री पहुंच जाते हैं तो यह समझा जाता है कि पूरी सरकार वहां पहुंच चुकी है और उत्तरकाशी की इस घटना पर भी सरकार और प्रशासन दोनों ही गंभीर हैं।
कुछ संवैधानिक बाध्यताएं हैं। ओबीसी का जो सर्वे का काम चल रहा है वो सर्वे का काम अभी तक पूरा नहीं हुआ है। माननीय उच्चतम न्यायालय के निर्देश पर ओबीसी के सर्वे का काम हो रहा है। जब उनका सर्वे का काम पूरा होगा तभी उनका आरक्षण का क्रम जो तय होना है वो आरक्षण का क्रम तय होगा। माननीय उच्चतम न्यायालय का कहना यह है कि ओबीसी का जो है अनुपात, उस अनुपात के हिसाब से उनको आरक्षण दिया जाना अति आवश्यक है। तो उसी का अनुपालन हो रहा है और ओबीसी का सर्वे समय चल रहा है, वो यथाशीघ्र पूरा होगा और उसके बाद आगे आरक्षण का जो शेड्यूल है वो भी तय होना है, उसके बाद चुनाव होंगे।
उत्तराखंड राज्य में उत्तरकाशी के सिलक्यारा टनल की घटना राष्ट्रीय आपदा के रूप में देखी जा रही है। इस पूरे मामले पर पीएमओ की एक टीम उत्तरकाशी पहुँच चुकी है और पूरे रेस्क्यू अभियान को मॉनिटरिंग कर रही है। लेकिन चर्चा का विषय ये बन गया है कि घटना के दूसरे दिन ही मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी तो घटनास्थल पर पहुँचे, लेकिन जनपद के प्रभारी मंत्री आज सात दिन के बाद भी घटनास्थल पर नहीं पहुँच पाए हैं और सत्ताधारी दल नेताओं और मंत्रियों को बचाने के लिए देहरादून से बैठकर ही बयानबाजी करते हुए नजर आ रहे हैं। पूरे मामले पर हम भी बने हुए हैं और उम्मीद करते हैं कि जल्द से जल्द मजदूरों को बाहर निकाला जाएगा और इस मामले पर अगर राजनीति ना हो तो बेहतर।